कि आपका अपने यूटूब चनल भी में मैं मनोज कुमार आज आपके लिए सभीधान के अनुच्छेद के बारे में लेकर आया हूं दोस्तों जो कि आपके आने वाली रेलबे के प्रिक्सा कि दूस्तों यूटूवारा यूश्तों में अनुचेद पढ़ेंगे हम और उसकी साथ साथ पढ़ेंगे भाग सविधान में कितने भागते और राज्जोगा गठन कैसेखे अंगरें कि बारे कर सके हैं दोस्तों भारते सविधान भारते सविधान में आज पड़ते हैं भाग भाग देखें दोस्तों मूल सविधान में जो भागों की संख्या थी वो थी बाइस मूल सविधान में भागों की संख्या बाइस थी और अनुछेदों की संख्या अनुछेद अनुछेदों क सुचिती मूल सविधान में लेकिन वर्तमान में बात करूं तो दोस्तों बाइस भाग के जगा वोगे पच्चिस भाग और अनुछेदों के लगबग तो दोस्तों यहां तक कि हमने पहले भी पढ़ चुके हैं कि कितने भाग होगे कितने अनुछेदों कितने वोगे अब हम पढ़ेंगे भाग और उन भागों में कौन कौन से अनुछेद दिया है और अनुछेद के बारे में कैसे कैसे वेख्या की गई है तो दोस्तों आज हम यह पढ़ने हैं भागों के बारे में हैं भाग दे रखा हैं भाग फस्ट भाग एक अनुछेद एक से लेके चार तक अनुछेद एक से लेके चार तक भारते समीधान में क्या क्या दिया हुआ है इसके बारे में हम पढ़ते हैं और इसमें ही हम देखेंगे राज्जों के बा केबिनेट मिसन जब 24 मार्च 1916 को भारत पहुंच था तो उसने सबसे पहले यही बात रखे दी कि भारत जो है राज्जों का संग होगा और भारत राज्जों का संग जब अपना सविदान लिख सको ठीक हैं तो सर्दार बल comments नाया काम किया सारे परांतों मिलाना काम किया और राज्जों का गठन किया और सारे रियास्ते सारे एक साथ मिलकर इकट वी जब कि मैं आपको बताऊं हैदराबाद एक ऐसे रियास्ती जिसने मिलने में मिलकुल ही निकार कर जाता और ये कोस्तन भी पुछ आता है कि कौन से रियास्त ने भारते सविदान सभा में भाग नहीं लिया था तो ये रियासत थी आपकी हैदराबाद रियासत तो जो बात उन्होंने कहे थे कि भारे जो है राजों का संग होगा वही बात हमारे नुछेद नमबर एक में लिखी हुई है कि भारे जो है राजों का संग होगा और केंद्र सासित परदेस है नो केंद्र सासित परदेस कितने है दोस्तों नो केंद्र सासित परदेस है पहले कितनी संख्या थे निके साथ थे लेकिन अब कितनी संख्या है निके नो संख्या हो गई उसके बाद अनुछेद नमबर दो अनुछेद नमबर दो क्या कहता है कि संसत द्वारा नए राज्यों का गठन या इस्थापना करने का अधिकार होगा यानि कि संसत को एक अधिकार दे रखा है कि नए राज्यों का गठन क्या जा सकता है और उनकी इस्थापना की जा सकती है गठन और स्थावन वैसे एक ही बाद होती है लेकिन ये जो अधिकार है उस संसद को नए राज़ों को गठन करना उसके बाद आर्टिकल नमबर 3 आर्टिकल नमबर 3 क्या कहता है आर्टिकल नमबर 3 आपको बताता है कि संसद दुआरा किसी भी सिमा छेतर का नाम में परिवर्दन मतलब कोई भी राज़य का सिमा छेतर पढ़ रही है उसके नाम में परिवर्दन कर सकता है और उसके नाम को बदल सकता है जैसे कि मैं आपको बताओं कि बहुत सारे राज़य हैं जिनके नाम पहले कि सोर्गटी सा किया गया तर बादमेर की नाम चेंज कर देंगे और आर्टेकल नंबर तीरनी était-यसाज मंस्थार्य, संसद को एक वफ大家 कि यह नेमें दो सदिक राज्यों को एक राज्य बना सकती है या एक राज़्य के दो या दो सदिक राज्य को उसमें से तोड भी सकती है यानि कि जैसे कि अभी आपको पता है आंधर प्रदेस में से तेलंगाना राज्या लग किया गया उत्तर प्रदेस में से उत्तर खंड राज्या लग किया गया था बिहार में जहार खंड लग किया गया था तो इस तरह से करके कई भी वो सारे राज्यों को हम क्या कर सकते हैं तोड़ सकते हैं या जोड़ सकते हैं संसत को यह अधिकार है कि दो या दो साधिक राज्यों को एक राज्यों बना सकती है या एक राज्यों में से दो या दो साधिक राज्यों को बना सकती है यानि कि उसके नाम में वर्तन करना, चेतर नाम वर्तन करना, या आर्टिकल नमबर दो में दिया हुआ है, मैं इसके बारे में भी आपको बताओं, आर्टिकल नमबर तीन के बारे में बताओं, कि इसने मतलम नाम चेंज किया है, जैसे कि मैं आपको बताओं, एक नेफा था नेफा, नेफा क एक और नाम था उत्त्राखंड उत्रांचल के नाम ते इसका नाम गठित क्या गया था उत्रांचल के नाम से इसका नाम क्या गया था गठित क्या गया था लेकिन वर्तमाने इसका नाम क्या है उत्त्राखंड उत्त्राखंड इसका नाम परिवर्दन कर जा गया तो यह आर्ट कि एक पुम्बई नाम था उसका नाम रखागा है मूंबई क्या नवान हम रखा गया दोस्तों ईसका मूंबई नाम रखागया 1950 में Iska नाम क्या дрλयागा एक एसड़िक walking बेक dew project रहा या लेकिन वरतवान में Iska نाम क्या है कॉल्कि तो जो इस तरह है कि नाम चेंज कहते हैं वो किसके नुसार कहते हैं दोस्तों वो संसत के नुसार कहते हैं लेकिन आर्टिकल नंबर तीन एक माँ आपको और नाम बदाओं एक नाम था आपका जैसे और नुसार क्या आता है कि इनुछे में और थीन पहीं गए बार तभी मानने होगी मतलब जो आर्टिकल नमबर 2 में और आर्टिकल नमबर 3 में जो बात कह रखी है ये जवी बात मानने होगी जब अनुछे 368 के नुसार सविधान संसोधन मानने होगा जब अनुछे 368 के नुसार सविधान में संसोधन मानने होगा तो आपकी कही गई दो और अर्टिकल नमबर दो और अर्टिकल नमबर तीन में बाद मानने नहीं होगी यहां ते समीमार राज्योगा गठन कैसे क्या गया राज्योगा गठन के लिए क्या क्या गया कि जो हमारे देश के पर्थम राश्ट पती थे पर्थम राश्ट पती पर्थम राश्ट पती कौन थे दोस्तों हमारे देश के पर्थम राश्ट पती थे डॉक्टर राजेंदर परसाज जी इन्होंने क्या किया जो नियाले के जज थे नियाले में जो जज थे नियाले के जज जज उनका नाम था S के धर S के S के धर इनकी अध्यक्स्ता में इनकी अध्यक्स्ता में अध्यक्स्ता में एक समिती एक समीती गठित की गई जिस समीती का नाम था S के धर S के धर समीती इसकी स्थापना 27 नमबर 1947 को इसकी स्थापना की गई किसकी एसके दर सिमिती की स्थापना की गई और जब एसके दर सिमिती की स्थापना की गई एसके दर इसके दिक्स्ता कर रहे दे और इन्होंने क्या किया 1948 के अंदर 1948 में राज्यों का जो गठन किया जाएगा वो क्या जाएगा भासा इधार पर इन्होंने क्या कमिटिक गठित करके क्या बतायागा कि जो राज्यों गठन किया जाएगा वो भासा इधार पर गठित किया जाएगा तो इन्होंने अपनी रिपोर्ट परस्तूत कर दिया 1948 में कि जितने भी राज्य भारत के अंदर बने गेंगे वो सब बासाहेदार पर गटित किया जाए तो जब बासाहेदार पर राज्य गटित किया जाने थे तो क्या किया गया एक अक्टूबर 1953 में पंडित जवाल लाल नहरू के दवारा नहरू के दवारा एक अक्टूबर 1953 में पंडित जवालाल नहरू के दवारा भासाई अधार पर आधार पर आंदर परदेश राज्य बनाया गया आंदर परदेश राज्य बनाया गया भासाई अधार पर सबसे पहला देश के अंदर जो राज्य गडित किया गया था उस राज्य का नाम था आंदर प्रदेश आंदर प्रदेश का पुराना नाम था सिमांदर और इसकी राजदानी था अमरावती वर्तमान में इसका नाम क्या है आंदर प्रदेश है और इसकी राजदानी वर्तमान में अमरावती बना दी गई है और इसका गठन क्या गया किस अधार पर बासा इधार पर ये बार बार कोस्तन पुछा आता है बासा इधार पर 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 पर्थम राज्य गठित होने वाला तो उसका नाम था आंदर प्रदेश, आंदर प्रदेश राज्य बना था, बासा यदार पर पर्थम, उसके बाद क्या हुआ, सात्वा सविधान संसोदन हुआ, सविधान संसोदन हुआ, सात्वा सविधान संसोदन हुआ, 1956 में, और एक राज्य बनाया गया, जिसका नाम था क किरल राज्य का गठन किया गया 1956 में उसके बाद 1956 में फिर दुबारे कमेटित की गई राज्यों का पुनन गठन के नाम से एक कमेटित की गई और इसके अध्यक्स बनाए गए इसके अध्यक्स जो बनाए गए उनका नाम था फजल अली ये बनाए गए थे राज्यों का पुन माराथी बनाए गया और जो आपकी गुजराती दी गुजराती उसके अधार आपका गुजरात राज्ये को गठित कर दे गया और अब तक कि हमारे देश के अंदर कितने राज्ये थे 16 राज्ये बनाए गए थे 16 राज्ये पलस दो केंदर सासित परदेश नसो कईधर तो 16 तक कि उसके पाद सवीदान संसोतन करते गे और राज्यों का राज्यों को तो दहें किक यातनी है मिज़ से कहता है मैं अपने छे भागों में आम की उपज्चAU गशा गया था कुछन का जबू खांड这 उसके बाद 2003 में वह मैं आगमारे इक राजव राज्जा ले घ्टित लेकिन उसको पहले गटित किया गया था तो दोस्तों राज्य कब कब कौन सा राज्य गटित किया गया देखे दोस्तों जो में इसमें मी समझ लिखावा इसका मला है मिजोरम मिजोरम राज्य है इसकी स्थापना वेदी 20 फरवरी 1987 को 20 फरवरी 1987 को इसकी स्थापना की गई थी दोस्तो त्री का मलव है त्रे का मलव है त्री पुरा इसकी स्थापना 21 जनवरी 1902 की गई थी दोस्तो उसके बाद आया का मतलब है अरुणाचल परदेश अणचल प्रदेश की स्थापना की गई थे 20 फरवरी 1987 को उसके बाद ये तैसब्द है तमिल नाडू की स्थापना हुए थे सिक्किम 26 अप्रेल 1975 को स्थापना की गई कै केरल 1956 में साथवस अभीदान संसोतनवाद 1956 में इसकी स्थापना वी थी उसके बाद है हर्याना हर्याने की स्थापना की गई थी एक नवंबर 1971 को इसकी स्थापना की गई थी दोस्तो उसके बाद है आपका ता का मतलब हो जाएगा यहाँ पर तेलंग गाना तो यह जो सब्द लिखे हो थी इनिका मेंनीक का मतलब मैंने लिखा हैं ह addicted कभकभ लिखे गई है're आपको बहुत अच्छे समझा रहा हूं मैं और यहांपे देखे फिर यहांपे आगे है मैं साब्त लिका मैं का मना है मेगले मेगले की स्अपना कब की गए दोस्तों तो मेगले की इस थापना की गए थी 21 जनवरी 1902 को 5 बंगाल 25 बंगाल की स्अपना वी थी बिहार की चार्फनावीटीई एग अप्रैल उन्निसो चटिसको गोवा तीजुमैी उन्निसो सतस्तिको चार्फनावीदी निवीटीu आंधर परदेसि एक अक्टूबर उन्निसो लिफ्न को स्थापनावीदीetaan मध्य परदेस ait 20착फनावीटीu करण नाटक एक नमोंबर 1956 को स्टापना वी दी ओडिसा एक नमोंबर 1936 को स्टापना वी दी पंजाब एक नमोंबर 1966 को स्टापना वी दी जम्बू कस्मीर 26 اक्टubar 1947 को गठन किया गया दोस्तो उसके बाद है आपका उत्तरखन्ड 9 नमबर 2000 को स्थापना भी इसकी दोस्तों उसके बाद है आपका गुजरात गुजरात की विदी 1 माई 1960 1 माई 1960 को इसकी स्थापना भी थी उसके बाद है आपका उ उ का मलब है उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश की जो स्थापना की गई थी वो की गई थी 24 जनवरी 2950 24 जनवरी 1950 को उतरप्रदेश का गठन किया गया था और ये सारे राज्ये जो मैंने आप लोगों को बताया है इनका गठन कप कप किया गया है ये आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है दोस्तों कि इनका गठन कप किया गया है पहले हमारे भारत में कितने राज्जे थे और पाज में सविधान संसोदन करकर के कितने राज्जे कएगए हैं और वर्तमान में हमारे राज्जे कितने हैं जैसे कि मैंने आपको पता है जंफू कस्मीर एक हमारा राज्जे था जिसका गटन 26 जनवर अक्टूबर 1947 को गटन किया गया था 1956 में पुनन गटन वा 1969 में इसमें एक धारा लगाए गए 370 धारा और 370 धारा के तैयत ये एक विसेश दर्जा मानत अफ्राप्त राज्य बन गया इसके बाद दो हजार उन् conducted point इसमें से 370 धारा था गई और इस राज्य को क्या कर जागए हटा दिया गया और इस राज्य कोह जैसे अटाए नेकिन केंज्साण सासित परदेस की सन्णी में रंखा गया और औरो वे दो राज्ज चांचित एक जम्भू बना गया है और एक आपका लद्डाग बना गया हैं यह तो hopsкихें साशित प्रदेश इसमें से गठित कर जाएगए तो केंडिल साशित प्रदेश देश जो हमारे डेश के अनदर बन गई वह नो बन गई और जो आपके राज्य इह कितने रह गए यह 28 रह गए 29 राज्यतες कसमी राज्यस में से क्या कर दिया गया है हटा दिया गया है और हमाert देश में राज्य है एक इस वर्टमान वी याद कैसा रखना है आपको छलो दिल दे दो आप ले जा चलो दिल दे दो आप ले जा तो देखो चै का मलब ऐसमें चंडिगर्ड ले का मतलब लक्षे दीव, दिल का मतलब दिली, दै का मतलब दमनवे दीव, दा का मतलब दादरवे नागर हवेली, आ का मतलब अन्दमान एंड निकोबार, और पै का मतलब पुंदु छेरी, और ले का मतलब हो जाएगा समें लक्षे दीव, और जा का मतलब हो जाएगा समें जम्बु ग बभारत के अंदर आपको यह वीडियो को भूट पेसे करने की